बिस्मिल्लाहिर्रह्मानुर्रहीम आज हम चिकन मचूरियन रेस्टोरांट स्टाइल बना रहे हैं 200 ग्राम चिकन क्यूब हस्पे जैका नमक आदा चाय का चमच काली मिर्च एक चमच लसन अदर का पेस्ट एक चमच सिर्का अच्छे तरीके से मिक्स करके इसको आदे गंटे के लिए फ्रिज में रख दिया मैरिनेशन के लिए फ्राई करने से पहले दो चमच कॉन फ्लावर दो चमच मैदा दो चमच तेल कॉच्छे तरीके से मिक्स किया हस बेजरूरत पानी डालकर पकोड़ों की तरह बैटर बनाना है दिर्म्यानी हाज पर चिकन को फ्राई करना है चिकन का एक एक पीस करके डालना है डालते ही हैलाना नहीं है दो से तीन मिनट तक चिकन को फ्राई करना है हुआँ मिनट तक उताया ऱʊने ठीन कर दोड़का दो से तीन मिनट बार चिकन को बाहर निकाल लिया यह रेस्पी रेस्टोरांट स्टाइल में बनाई है इसलिए इसको हमने दो दभा फ्राई करना है क्यूंके रेस्टोरांट स्टाइल में पहले थोड़ी सी फ्राई करके रख दिया जाता है जब डिश दुबारा बनाई जाती है तो उसको तेज आंच पर 2-3 मिनिट के लिए गोल्डन कर लिया जाता है अगर आप घर में बना रहे हैं तो एक ही दफा में आप इसको गोल्डन कर सकते हैं एक चमज लसन एक चमज अधरग चोप की उई प्यास कटे हुए सबसूँ चीजें डाल कर स्टर करते जाएं तेज आंच पर प्यास डाले शिम्लामित डाली गाजरें डाली इन तमाम सब्जियों को ज्यादा पकाना नहीं है बस टर ही करना है तेज आंच पर पत्ता गोबी यह तमाम सबजियां 100-100 गराम हैं बस इसका तेज आंच पर ही आपने इसको पकाना है ज्यादा नहीं पकाना एक चमच सोया सोस एक चमच डार्क सोया सोस एक चमच चिली सोस आदा चाय का चमच काली मिरच हस्पे जैका नमक नमक मिकदार कम रखनी है कि इन सोस्टेस में भी नमक होता है तेज आंच पर स्टर किया एक बिनिट से ज्यादा नहीं करना ताके सबजियों में क्रंची पन बाकी रहे अलका अलका दो कब पानी डाला या आप जितना ग्रेवी रखना चाहते हैं एक से दो चमस सिर्का अगर आपको पसंद है तो डाल सकते हैं वरना ना डालें आदे कप पानी में एक जमाच कॉन फ्लावर डालकर अच्छे तरीके से मिक्स कर लें और आप जितना इसमें ठिक करना चाहें उतना डालें कॉन फ्लावर डालने के बार एक से दो मिनट तक पकाना है फ्राइ चिकन डाला और उसको अच्छे तरीके से मिक्स करके सबस प्यास डाल दिया मंचूरियन फ्राइड राइस या मंचूरियन पास्ता के साथ इसको सर्व करें जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मजूद है हमारे चैनल को प्लीज सब्क्राइब करें लाइक करें और गंटी का बटन दबाना ना भूलें